Hello friends, welcome to my channel and नमस्कार। मैं अपना आज का तीसरा सेट chemistry से रिलेटेड लेकर उपस्थित हूँ। ये सारे क्वेश्चन जो भी है एग्जाम में बार बार रिपीट होते हैं और हमेशा पूछे जाते हैं, तो आप इसे ध्यान से देखिए, ठीक है। और जो भी फ्रेंड्स अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं वो सब्सक्राइब कर लीजिए, ठीक है। और आप वीडियो को शुरू से अंत तक देखिए, अच्छे अच्छे क्वेश्चन हैं और अच्छा लगे तो फीडबैक दीजिए, अपना कमेंट कीजिए, हमारे वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, ठीक है। तो शुरू करते हैं। सिरका की प्रकृति अम्लीय है क्योंकि इसमें होता है सिट्रिक अम्ल, ठीक है, सल्फ्यूरिक अम्ल, हाइड्रोक्लोरिक अम्ल और एसिटिक अम्ल। तो सिरका में होता है एसिटिक अम्ल, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, नींबू तथा संतरे में पाया जाने वाला अम्ल है। तो नींबू और संतरा खट्टा पदार्थ है, तो जनरली इसमें क्या पाया जाएगा, ठीक है, पहले ऑप्शन देख लेते हैं। एसिटिक अम्ल, हाइड्रोक्लोरिक अम्ल, साइट्रिक अम्ल और ऑक्जेलिक अम्ल। तो इसमें पाया जाने वाला जो होगा वो क्या होगा, नींबू में साइट्रिक अम्ल। जल आपूर्ति के लिए जल का शोधन किस प्रक्रिया से होता है? जल आपूर्ति के लिए नहीं, बड़े मात्रा में जल हम कहीं सप्लाई करेंगे तो उसके लिए क्या होगा, क्लोरीनीकरण, आसवन, फिल्टरन, निस्तारण, ये सब जल को शुद्ध करने का ही विधि है, लेकिन बड़ी मात्रा में जब किया जाता है तो क्लोरीनीकरण किया जाता है। शर्करा के किण्वन के दौरान बनने वाला मुख्य यौगिक क्या है? शर्करा का जब हम फर्मेंटेशन करवाते हैं तो वहाँ पे बनने वाला जो पदार्थ होता है वो क्या होता है? Methyl alcohol, ethyl alcohol, acetic अम्ल या एथिलीन। तो ये एथिल अल्कोहल होता है। थोड़ा इसे हम डिटेल से देखते हैं। शर्करा के किण्वन के पश्चात एथाइल, एथिल अल्कोहल या उसी को इथाइल अल्कोहल भी बोला जाता है, बनता है। फर्मेंटेशन किण्वन जिसे बोलते हैं, वैसी रासायनिक अभिक्रिया जिसमें कोई कार्बनिक जटिल पदार्थ एंजाइम द्वारा सरल पदार्थ में परिवर्तित होता है, किण्वन कहलाता है। जैसे यहाँ चीनी का सूत्र है सी बारह एच बाईस ओ ग्यारह। ईस्ट के द्वारा या इन्वर्टेज के द्वारा वो टूट टूट कर क्या बन जाता है, यहाँ पे देखिए ग्लूकोज के तीन अणु बन गया है, सी सिक्स सी सिक्स एच बारह ओ सिक्स, ठीक है, प्लस करके तीन तक है। करा यही जब ये टूट गया ग्लूकोज में तो इसे ईस्ट और जाइमे जो है ना और छोटा रूप में तोड़ता है और क्या बनाता है, C two H five O H, जो इथाइल अल्कोहल का फॉर्मूला है, साथ में कार्बन डाइऑक्साइड भी निकलता है, ठीक है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। करा नाइट्रोजन यौगिकीकरण का अर्थ है नाइट्रोजन का द्रवीकरण करना, मतलब लिक्विफिकेशन करना, वायुमंडल नाइट्रोजन का जरूरी यौगिकों में परिवर्तन, फिर है नाइट्रोजन का एमिनो में परिवर्तन, वायुमंडल के नाइट्रोजन का पिंडन। तो वायुमंडलीय नाइट्रोजन का जरूरी यौगिकों में परिवर्तन करना ही नाइट्रोजनीकरण कहलाता है। ये कुछ बैक्टीरिया के द्वारा किया जाता है।
ठीक है। और जब तड़ित चालक होता है, यानी तड़ित होता है बादल के द्वारा, तो उस वक्त भी कुछ नाइट्रोजन का फिक्सेशन हो जाता है। काष्ठ कोयला बनाने के लिए लकड़ी जलाते हैं वायु की उपस्थिति में, शुद्ध ऑक्सीजन की उपस्थिति में, वायु की अनुपस्थिति में, नाइट्रोजन और अक्रिय गैस की उपस्थिति में। तो काष्ठ कोयला जो हम बनाते हैं उसको वायु की अनुपस्थिति में हम जलाकर बनाते हैं। नेक्स्ट देखते हैं जंतु चारकोल। जंतु चारकोल प्राप्त होता है हड्डी से तो होता है जंतु के, लेकिन कैसे होता है? हड्डियों के भंजक आसमान में वायु के संपर्क में जंतुओं के हड्डियों के जलने से। अगला है जंतुओं के मांस को जलाने से। फिर है वायु की अनुपस्थिति में जंतुओं की हड्डियों के जलाने से प्राप्त होता है। तो ऑप्शन ए चार ही सही है। डिस्क्रिप्शन में वही चीज़ लिख दिया गया। नेक्स्ट देखते हैं प्राकृतिक रबर को अधिक मजबूत तथा प्रत्यास्थ मतलब इलास्टिसिटी मतलब वो क्या लचीला जिसे तन तन्ने हो बनाने के लिए उसमें मिलाया जाता है सल्फ्यूरिक अम्ल, स्पंज, सल्फर, क्लोरीन। देखिए सल्फर ये हमेशा आते ही रहता है क्वेश्चन। अब नेक्स्ट देखते हैं फोटोग्राफी प्लेट को काले कागजों से ढककर रखा जाता है क्योंकि कागज के सेल्यूलोज एसीटेट को ताज़ा रखना आवश्यक है। सूर्य की किरणें काले कागज द्वारा आसानी से अवशोषित हो जाती है तथा फिल्म डेवलप में सहायक होती है। अगला है प्लेट पर लगा सिल्वर या रजत ब्रोमाइड प्रकाश के प्रति अति संवेदनशील है, काला कागज उसे प्रकाश के संपर्क में नहीं आने देता है। चौथा ऑप्शन है सिल्वर ब्रोमाइड धात्विक चांदी में बदलना आवश्यक है, ये आंसर सही है थ्री नंबर। ठीक है, डिस्क्रिप्शन कोई खास तो नहीं है, बस उसी को लिख दिया गया है, इसलिए अगला देखते हैं क्लोरीनीकरण। ठीक है, क्लोरीकरण लिखा गया है यहाँ पे, क्लोरीनीकरण होगा। क्लोराइड को क्लोरीन में बदलने की प्रक्रिया, अशुद्ध जल में थोड़ा सा क्लोरीन डालना, क्लोरीन बनाने की एक रासायनिक अभिक्रिया है। लवण का बनना जिसमें क्लोरीन होता है, क्लोरीनीकरण होता है। पानी में जब हम क्लोरीन ऐड करके उसे शुद्ध करते हैं ना, तो वो क्लोरीनीकरण ही कहलाता है। तो अशुद्ध जल में थोड़ा सा क्लोरीन डालना ही क्लोरीनीकरण कहलाएगा। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। यद्यपि रोशन बल्ब के भीतर का तापमान लगभग सत्ताईस सौ डिग्री सेंटीग्रेड है, तथापि फिलामेंट जल नहीं जाता क्योंकि जो बल्ब होता है उसमें जो फिलामेंट होता था, पहले वाला जो बल्ब, पीला वाला बल्ब जो पीला जलता था, तो उसमें जो फिलामेंट होता है जल क्यों नहीं जाता है? तो ऑप्शन है जिस धातु से ये बना होता है वो अग्नि प्रतिरोधी होता है, जलने के लिए आवश्यक ऑक्सीजन बल्ब में मौजूद नहीं होती है क्योंकि बल्ब निर्वातित होता है तथा उसमें अशुद्ध नाइट्रोजन या अक्रिय गैस से भरी होती है। यह संवृत तंत्रों में नहीं जलता है, यह अत्यधिक या धात्विक पदार्थ से बना होता है। तो यहाँ पे सटीक आंसर जो है ऑप्शन बी ही है। जलने के लिए आवश्यक ऑक्सीजन बल्ब में मौजूद नहीं होती है क्योंकि बल्ब निर्वातित होता, मतलब उसमें से जो भी हवा होता है वो निकाल लिया होता है तथा उसमें शुद्ध नाइट्रोजन या अक्रिय गैस भरी होती है, इसके कारण फिलामेंट जलता नहीं है।
ठीक है, तो यहाँ पे ये देखना है नाइट्रोजन ऐसे जलने में मदद नहीं करता है, इसीलिए उसका कोई प्रभाव नहीं पड़ता है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, इस्पात में होता है जीरो पॉइंट वन से दो प्रतिशत तक कार्बन, पाँच से दस प्रतिशत तक कार्बन, कोई कार्बन नहीं, बीस प्रतिशत कार्बन, जीरो पॉइंट वन से दो प्रतिशत कार्बन। करा इस्पात में कार्बन की मात्रा जीरो पॉइंट टू फाइव से लेकर डेढ़ प्रतिशत तक होता है। तो उसके निकट का ऑप्शन वही था, इसीलिए सही है। इस्पात लोहा एवं कार्बन का मिश्र धातु है। स्टेनलेस स्टील में लोहा, क्रोमियम एवं निकेल होता है। इसमें क्रोमियम की मात्रा लगभग अठारह प्रतिशत होती है, होती, होता है। ठीक है, इसमें क्रोमियम की मात्रा लगभग अठारह प्रतिशत होती है। क्रोमियम की मात्रा अधिक होने पर स्टेनलेस स्टील की कठोरता बढ़ जाती है। यदि क्रोमियम की मात्रा बढ़ाते हैं तो इस्पात का उपयोग बर्तन बनाने के, पुल बनाने में, औजार बनाने में, रेलवे पटरी बनाने में किया जाता है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। लार मंड या स्टार्च को जल अपघटित कर क्या बनाता है? तो ग्लूकोज, सुक्रोज, फ्रक्टोज या सेटिक अम्ल। तो ये ग्लूकोज बनाता है। श्वसन प्रक्रम में वायु के जिस घटक का प्रयोग होता है वह है नाइट्रोजन, ऑक्सीजन, कार्बन डाइऑक्साइड, अक्रिय गैस। तो श्वसन प्रक्रम में वायु के जिस घटक का प्रयोग होता है वो है क्या? ऑक्सीजन। एल्यूजेल की गोलियाँ अम्लता कम करने के लिए ली जाती है, जिसमें होता है अम्लता कम मतलब पेट में अम्लता बढ़ गया है तो एल्यूजेल, एल्यूजेल एक गोली है, तो उसमें होता है क्या? Sodium carbonate, sodium hydroxide, ammonium या एल्युमिनियम हाइड्रोक्साइड होता है। तो ये होता है एल्युमिनियम हाइड्रोक्साइड। भोजन में लवणों की मुख्य भूमिका है खाद्य सामग्री को स्वादिष्ट बनाना, थोड़ी मात्रा में हाइड्रोक्लोरिक अम्ल बनाना जो कि भोजन के पाचन में सहायक होता है, खाना बनाने के प्रक्रम को सरल बनाता है, खाद्य पदार्थों की जल में घुलनशीलता को बढ़ाता है। तो भोजन में लवणों की जो मुख्य भूमिका होता है वो थोड़ी मात्रा में हाइड्रोक्लोरिक, हाइड्रोक्लोरिक अम्ल बनाता है जो कि पाचन में मदद करता है। ये ऑप्शन बी सही होगा। नेक्स्ट देखते हैं, रासायनिक यौगिक के मूलानुपाती सूत्र जिसको बोलते हैं एम्पिरिकल फार्मूला व आणविक सूत्र परस्पर किस प्रकार से संबंधित होते हैं। तो चार ऑप्शन है, मूलानुपाती सूत्र बराबर एन गुने आणविक सूत्र, आणविक सूत्र बराबर सूत्र बटा एन, यहाँ पे ऑप्शन थोड़ा गलत से लिखा गया। आणविक सूत्र जो होता है मूलानुपत्र मूलानुपाती सूत्र बटा एन होता है। आणविक सूत्र जो होता है एन प्लस मूलानुपाती सूत्र होता है। तो यहाँ पे ऑप्शन चारों में से कोई नहीं सही है। ऐसे थ्री को हम यहाँ पे है ना आणविक सूत्र बराबर बराबर मूलानुपाती सूत्र गुने एन कर देंगे तो सही हो जाएगा। यहाँ पे बटा में एन नहीं होगा, गुना में होगा। ठीक है, तो ये सही होगा। देखिए नीचे आकर दिया है आणविक सूत्र बराबर एन गुने मूलानुपाती सूत्र, जहाँ एन बराबर वन टू थ्री फोर। तो यहाँ पे टाइपिंग एरर है, इसे आप देख के सही कर लीजिए, माइंड में सही फिट कीजिएगा, गलत मत कीजिएगा। आगे देखते हैं, मनुष्य को द्वारा सर्वाधिक उपयोग में लाया जाने वाला धातु क्या है? सोना, एल्युमिनियम, तांबा या लोहा। तो ये कॉमन सी बात है, सबसे ज़्यादा हम क्या यूज कर पाते हैं? लोहा करते हैं। ठीक है, मनुष्य के द्वारा सर्वाधिक उपयोग में लाना, लाया जाने वाला धातु लोहा है। एल्युमिनियम का मुख्य अयस्क क्या होता है? बॉक्साइट, ये भी हमेशा पूछा जाता है। L two O three into two H two O, इसे एल्युमिनियम का निष्कर्षण करते हैं। तांबा का निष्कर्षण मुख्यतः कॉपर पायराइट, जिसका फॉर्मूला होता है C U F E S two से किया जाता है, इसलिए फॉर्मूला भी ध्यान में रखिए, कभी हो सकता है फॉर्मूला भी पूछ दिया जाए। पित्तल जो होता है तांबा और जिंक का मिश्रण होता है। कांसा जो होता है तांबा और एसन है तो टीन का मिश्रण होता है। सोना का निष्कर्षण मुख्यतः कैल्वेराइट, जिसका फॉर्मूला यहाँ पे शायद सही नहीं है, इसे A U T U two है, एवं सिल्वेनाइट्स का ए जी ए यू का होल टू और टी यू टू से किया जाता है। स्वर्ण की शुद्धता प्यूरिटी ऑफ गोल्ड जो होता है किसमें व्यक्त होता है? कैरेट में किया जाता है। सौ परसेंट शुद्ध सोना में चौबीस कैरेट होता है, लेकिन शुद्ध सोना का गहना नहीं बनाया जाता है क्योंकि वो टूट सकता है, इसीलिए उसमें कुछ अशुद्धियाँ मिलाया जाता है तांबे के रूप में। सोने को कठोर बनाने के लिए इसमें तांबा मिलाया जाता है। करा सभी अयस्क खनिज होते हैं, लेकिन सभी खनिज अयस्क नहीं होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, गोबर गैस का मुख्य घटक है carbon dioxide, acetylene, ethylene, methane. तो गोबर गैस का मुख्य घटक क्या है? मीथेन। गोबर गैस का मुख्य घटक मीथेन है, इसमें मीथेन पैंसठ परसेंट पाया जाता है। बायोगैस से मीथेन के अलावा carbon dioxide, hydrogen, hydrogen sulphide आदि गैसें निकलती है। यह एक उत्तम किस्म का ईंधन है, इसमें धुआं नहीं निकलता है। बायोगैस के समाप्ति के बाद संयंत्र में अपशिष्ट पदार्थ में एन टू एवं फास्फोरस के कई यौगिक मौजूद रहते हैं, जिसका उपयोग उर्वरक के रूप में किया जाता है। जानवरों एवं पेड़ कर पौधे से प्राप्त अपशिष्ट पदार्थ सूक्ष्म जीवों द्वारा जल की उपस्थिति में आसानी से सड़ते हैं, जिसके फलस्वरूप बायोगैस बनता है या निकलता है। कृत्रिम रूप से फलों को पकाने के लिए एसिटिलीन गैस का उपयोग किया जाता है। ये सब जो भी डिस्क्रिप्शन है, यहाँ से क्वेश्चन आते रहते हैं, तो आप इसे बढ़िया से पढ़ भी सकते हैं, सुन भी सकते हैं। ठीक है, तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। पौधे के लिए सबसे अच्छा उर्वरक है, पौधे के लिए सबसे अच्छा उर्वरक है Compost, ammonium sulphate, super phosphate of lime और यूरिया। तो पौधे के लिए सबसे अच्छा उर्वरक क्या होगा? कंपोस्ट होगा। पौधे के लिए सबसे अच्छा उर्वरक कंपोस्ट है। यह जानवरों को अपशिष्ट पदार्थों से प्राप्त होता है। बर्जिलियस के शिष्य ने सर्वप्रथम कार्बनिक यौगिक यूरिया का निर्माण किया था। इन्होंने अमोनिया साइनेट को गर्म कर यूरिया प्राप्त किया था। अमोनिया साइनेट को गर्म किया था तो यूरिया को प्राप्त किया था। तो आज का 40 क्वेश्चन chemistry से जो इम्पोर्टेंट था वो पूरा हो गया है। ठीक है, तो आप हमारे चैनल पे बने रहिए, अच्छे अच्छे वीडियो देखते रहिए, फीडबैक देते रहिए, अपना कमेंट भी करते रहिए। ठीक है, लाइक शेयर करना मत भूलिएगा। धन्यवाद।